Guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Uttarakhand mock test का पार्ट तिरपन। इस वीडियो में आपको Uttarakhand Gk के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम लेखपाल Patwari, Uttarakhand police, उत्तराखंड बंदी रक्षक पुलिस, उसके अलावा जो भी अदर एग्जाम है उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब करें तो बराबर बने घंटे के निशान को जरूर क्लिक कर लें ताकि आप किसी भी वीडियो के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएँ। गाइस, अगर आपके 20 में से जितने भी मार्क्स आते हैं आप कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, आज का पहला क्वेश्चन है, कस्तूरी मृग राज्य के जंगलों में कितनी ऊंचाई पर पाए जाते हैं? तो गाइज़ देखिए, कस्तूरी मृग जो पाए जाते हैं ये पाए जाते हैं 3600 से 4400 मीटर की ऊंचाई पर, यानी ए ऑप्शन जो है हमारा राइट हो जाएगा। बात करें देखिए कस्तूरी मृग की, तो इसका जो वैज्ञानिक नाम होता है गाइज वो होता है मास्कस काइसोगोस्टर। क्या होता है? मास्कस काइसोगास्टर, ठीक है, ये इसका वैज्ञानिक नाम होता है। बात करें अगर पूछ लेता है किस कुल का है तो आपको नाम याद रहेगा अंगुलोटा, ठीक है, अंगुलोटा कुल का है। अगर आपसे पूछता है किस परिवार का है तो आप याद रखेंगे मोसीडे, ठीक है, मोसीडे परिवार का है। उसके अलावा देखिए इसके राज्य में जो प्रजाति पाई जाती हैं गाइस, वो कितनी प्रजातियाँ पाई जाती हैं? केवल चार प्रजातियाँ पाई जाती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा में जो, जो पाया जाता है, सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है, एक पाया जाता है देखिए ये केदारनाथ में, ठीक है। उसके बाद पाया जाता है ये फूलों की घाटी में, ठीक है। ये सर्वाधिक जो पाए जाते हैं उनकी बात कर रहा हूँ मैं, फूलों की घाटी में। उसके अलावा पिथौरागढ़, ठीक है, पिथौरागढ़ के बाद पाए जाते हैं उत्तरकाशी में। तो यहाँ पर जो है ये सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। क्वेश्चन आता है कि कस्तूरी मृग का मुख्य भोजन क्या है? तो मुख्य भोजन है इसका केदार पाती। क्या है गाइज? केदार पाती है। देखिए कस्तूरी मृग से जो है कस्तूरी निकाली जाती है जो काफ़ी सुगंधित होती है, तो वो निकाली जाती है 30 से 45 ग्राम। क्वेश्चन आता है कि कस्तूरी मृग का संरक्षण कब किया गया था? तो 1972 में इसका संरक्षण किया गया था। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किस कमेटी की सिफारिश पर ढोल को राज्य वाद्य यंत्र घोषित किया गया था? तो गाइस देखिए किस कमेटी के आधार पर जो हमारा जो वाद्य यंत्र है ढोल राज्य वाद्य यंत्र, उसको किस कमेटी के आधार पर जो है अपनाया गया था? तो याद रखेंगे ये थी भंडारी कमेटी, ठीक है। भंडारी कमेटी की सिफारिश पर ही जो है ढोल को राज्य का वाद्य यंत्र घोषित किया था। उस समय पर जो मुख्यमंत्री थे गाइस वो थे हरीश रावत जी। कौन थे? हरीश रावत जी थे। और ढोल को कब अपनाया गया था? 2015 में। कब अपनाया गया था गाइस? 2015 में। अब देखिए क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है सॉरी, कि ढोल सागर के राज्य में ढोल सागर के एकमात्र ज्ञाता कौन है? तो ये है उत्तम दास। कौन है गाइस? उत्तम दास जी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, रवाई क्षेत्र को कब टिहरी रियासत में शामिल किया गया? तो देखिए रवाई क्षेत्र को जो टिहरी रियासत में शामिल किया गया था ये किया गया था 1824 में। कब किया गया था? 1824 में। रवाई क्षेत्र में ही गाइस कौन सा कांड हुआ था? तिलाड़ी कांड। कौन सा कांड हुआ था? तिलाड़ी कांड हुआ था, ठीक है। कब हुआ था गाइस ये? 30 मई, ठीक है, 30 मई 1930 को हुआ था। और तिलाड़ी कांड को ही क्या कहा जाता है गाइस? उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड। क्या कहा जाता है तिलाड़ी कांड को? उत्तराखंड का जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, उत्तराखंड की किस घाटी को उत्तराखंड का लद्दाख भी कहा जाता है? तो देखिए ये कहा जाता है नेलांग घाटी को। किसको कहा जाता है उत्तराखंड का लद्दाख? नेलांग घाटी को। देखिए नेलांग घाटी जो स्थित है गाइस ये स्थित है उत्तरकाशी में। कहाँ पर स्थित है गाइस ये? तो ये स्थित है उत्तरकाशी में। ये उत-, नेलांग घाटी को उत्तराखंड का लद्दाख भी कहते हैं। इसके अलावा इसको कहते हैं पहाड़ का रेगिस्तान। क्या कहते हैं गाइस इसको? पहाड़ का रेगिस्तान, ठीक है। क्वेश्चन आ जाएगी पहाड़ का रेगिस्तान किसको कहा जाता है? तो ये भी नेलांग घाटी को ही कहा जाता है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, सर्वप्रथम भागीरथी नदी में कौन सी नदी मिलती है? तो देखिए सर्वप्रथम भागीरथी नदी में जो मिलती है गाइस ये मिलती है रुद्रगंगा। कौन सी मिलती है? रुद्रगंगा, ठीक है। और कहाँ पर मिलती है? गंगोत्री के पास। कहाँ मिलती है गाइस ये? गंगोत्री के पास मिलती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लक्ष्मी नारायण मंदिर किस नदी के तट पर जो है स्थित है? तो देखिए लक्ष्मी नारायण मंदिर, ठीक है, ये वैसे कहाँ पर स्थित है? हरसिल उत्तरकाशी में। कहाँ पर है गाइस ये? हरसिल उत्तरकाशी में है। तो ये किस नदी के किनारे पर हो जाएगा गाइस? तो भागीरथी के नद, जो भागीरथी नदी है सॉरी, उसके तट पर जो है ये स्थित है। लक्ष्मी नारायण मंदिर की अगर आपसे पूछता है स्थापना कब हुई थी, तो 1818 में हुई थी गाइस। कब हुई थी? 1818 में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, गढ़ रैवार, ठीक है, गढ़ रैवार समाचार प्रकाशन जो पत्र था उसका प्रकाशन कब हुआ? तो गढ़ रैवार समाचार पत्र का जो प्रकाशन हुआ था गाइस ये हुआ था 1973 में। कब हुआ था? 1973 में, ठीक है। और कहाँ से होता था प्रकाशित ये? उत्तरकाशी से। कहाँ से होता था गाइस ये प्रकाशित? उत्तरकाशी से। इसके संपादक की हम लोग बात करें तो इसके संपादक थे सुरेंद्र दत्त भट्ट, ठीक है, सुरेंद्र दत्त भट्ट जो है इसके संपादक थे, ठीक है। उत्तरकाशी से ही देखिए एक समाचार पत्र और निकलता था जिसका नाम था पर्वतवाणी। कौन सा था गाइस? पर्वतवाणी समाचार पत्र। ये निकला था 1974 में, ठीक है। और ये भी उत्तरकाशी से निकलता था और इसके संपादक कौन थे? पीताम्बर जोशी। कौन थे गाइस? पीताम्बर जोशी। एक समाचार पत्र निकला था 1982 में, उसका नाम क्या था? वीर गढ़वाल। क्या नाम था गाइस उसका? वीर गढ़वाल। ये भी उत्तरकाशी से निकलता था, ठीक है। और इसके जो संपादक थे वो थे बर्फिया लाल, ठीक है। कौन थे? बर्फिया लाल जुआंठा। कौन थे? बर्फिया लाल जुआंठा जो थे इसके संपादक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बछेंद्री पाल को अर्जुन पुरस्कार जो है वो कब मिला था? तो देखिए बछेंद्री पाल को जो अर्जुन पुरस्कार मिला था गाइज, ये मिला था 1986 में। कब मिला था? 1986 में मिला था। बछेंद्री पाल एक पर्वतारोही है गाइज, याद रखेंगे कौन है ये, पर्वत पर्वतारोही है ये, ठीक है। इनका जन्म जो हुआ था गाइज, इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। और नाकुरी गांव पड़ता है कहाँ पर गाइज? उत्तरकाशी में। कहाँ पर पड़ता है नाकुरी गांव? उत्तरकाशी में पड़ता है। बात करें देखिए इनके पिता की, तो इनके पिता का नाम था किशन सिंह। क्या था इनके पिता का नाम गाइज? किशन सिंह इनके पिता का नाम था। अगर बात करें इनकी माता, तो इनकी माता का नाम था हंसा देवी। क्या था इनकी माता का नाम? हंसा देवी। अब बात करें गाइज देखिए इन्हें कौन कौन से पुरस्कार मिले थे, ठीक है। सबसे पहले देखिए बछेंद्री पाल जो है ये भारत की पहली हैं और विश्व की कौन से नंबर की हैं ये, अगर बात करे, करेगा कि विश्व के कौन से नंबर की हैं तो चौथे नंबर की हैं, ठीक है, जिन्होंने एवरेस्ट को पार किया था, मतलब एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, ठीक है। अब देखिए एवरेस्ट की जो इन्होंने चढ़ाई की थी वो कब की थी? चौबीस मई, ठीक है, चौबीस मई उन्नीस सौ चौरासी को, ठीक है। और उन्नीस सौ चौरासी में इनको कौन सा पुरस्कार मिला था गाइस? पद्मश्री। कौन सा मिला था गाइस? पद्मश्री मिला था। उन्नीस सौ छियासी में इनको अर्जुन पुरस्कार मिला था। बात करें दो हज़ार उन्नीस की, तो दो हज़ार उन्नीस में मिल रखा है इनको पद्म भूषण। क्या रख मिल रखा है इनको? पद्म भूषण, ठीक है, पद्म भूषण इनको मिल रखा है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, देहरादून को कुमाऊं मंडल में कब शामिल किया गया था? तो देहरादून को कुमाऊं मंडल में कब शामिल किया गया था? ये उस समय की बात चलेगा, इस वैसे तो गढ़वाल मंडल में आता है, ठीक है, लेकिन उस समय पे तो देहरादून को जो कुमाऊं मंडल में शामिल किया गया था गाइज, ये शामिल किया गया था अट्ठारह सौ पच्चीस में। कब शामिल किया गया था? अट्ठारह सौ पच्चीस में। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट की स्थापना कब हुई? तो देखिए हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट की जो स्थापना हुई थी गाइज, ये हुई थी नाइनटीन एट्टी नाइन में, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में। और ये कहाँ पर स्थित है? जोली ग्रांट में, ठीक है, कहाँ पर है? जोली ग्रांट में। अब बात करें इसके संस्थापक कौन थे, ठीक है, संस्थापक की बात करें तो इसके संस्थापक थे स्वामी राम। कौन थे गाइज? स्वामी राम थे। अब देखिए हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट जो है ये राज्य का प्रथम, ठीक है, प्रथम मेडिकल कॉलेज है, ठीक है, ये राज्य का प्रथम मेडिकल कॉलेज है। और इसको देखिए विश्वविद्यालय का जो दर्जा मिला था, ठीक है, हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट को विश्वविद्यालय का जो दर्जा मिला था इसको गाइस, ये मिला था इसको दो हज़ार सात में। कब मिला था इसको दर्जा विश्वविद्यालय का? दो हज़ार सात में, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा गाइस, बिस्सू मेला, ठीक है, बिस्सू मेला जौनसार भाबर क्षेत्र में कब लगता है? तो देखिए बिस्सू मेला जौनसार भाबर क्षेत्र में लगता है, ये क्वेश्चन पूछ लेगा कि बिस्सू मेला कहाँ लगता है, तो जौनसार भाबर क्षेत्र में लगता है। अब पूछ लेगा कब लगता है ये, ठीक है, तो याद रखेंगे गाइस ये लगता है विषुवत संक्रांति पर। कब लगता है? विषुवत संक्रांति पर लगता है। जौनसार भाबर क्षेत्र यानी देहरादून की हम लोग बात करें, यहाँ पे कौन कौन से मेले प्रसिद्ध हैं, तो एक मेला है टपके, ठीक है, टपकेश्वर मेला। टपकेश्वर मंदिर भी यहीं पे है, नहीं यहीं पर है, ठीक है, टपकेश्वर मेला। उसके अलावा है नुड़ाई मेला, ठीक है, जो भेड़ चालक होते हैं उनके लिए मेला लगता है नुड़ाई मेला। उसके अलावा बिस्सू मेला हो गया एक, उसके है गनियात का मेला, ठीक है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है गनियात का, गनियात का मेला हो गया, जखोली मेला हो गया, ये काफ़ी महत्वपूर्ण मेले हैं देहरादून के। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम जो देहरादून में स्थित है गाइस, इसकी स्थापना जो है वो कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 2003 में, ठीक है, कब की गई थी? 2003 में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान यानी I I R I I R S तो कहाँ स्थित है गाइस? तो ये स्थित है गाइस देहरादून में। कहाँ पर स्थित है? देहरादून में। बात करें इसकी स्थापना की तो इसकी स्थापना हुई थी 1966 में। कब हुई थी गाइस? 1966 में, ठीक है, और ये कहाँ पर स्थित है? देहरादून में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, राज्य में सर्वप्रथम राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज कब और कहाँ की गई थी? Very very most important question guys ये, और ये थंबनेल में भी देखा मैंने। तो राज्य में सर्वप्रथम गंधक की जो खोज हुई थी गाइज, ये हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में, और कहाँ पर हुई थी गाइज? 1957 में चमोली में। कहाँ पर की गई थी गाइज? चमोली में। अगर पूछता है चमोली की किस घाटी में हुई थी तो आप याद रखेंगे नाम रूपगंगा घाटी, ठीक है, जो रूपगंगा घाटी है गाइज जो चमोली में है, ठीक है, इसमें जो है सर्वप्रथम गंधक की खोज की गई थी उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है, 1957 में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा गाइज, अमेला क्या है? ठीक है, अमेला क्या है? तो देखिए अमेला जो है एक क्या है, ये खरपतवार वृक्ष है, ठीक है, क्या है ये? खरपतवार वृक्ष है। या तो आपको अमेला मिलेगा देखने को या मिलेगा आपको पॉलीगोन, ठीक है, क्या मिलेगा आपको? पॉलीगोन। या अमेला मिलेगा नाम आपको या मिलेगा पॉलीगोन। तो पॉलीगोन जो है गाइस एक खरपतवार वृक्ष है, और ये वृक्ष जो है देखिए फूलों की घाटी जो है, ठीक है, फूलों की घाटी, तो फूलों की घाटी में जो है ये काफ़ी लगातार फैल रहा है और उस घाटी का ये विनाशक कहा जा रहा है, ठीक है, उसको काफ़ी नुकसान पहुंचा रहा है ये। तो याद याद आप याद रखेंगे अमेला या पॉलीगोन जो है क्या है, खरपतवार वृक्ष है, फूलों की घाटी को काफ़ी नुकसान पहुंचा रहा है। तो अगला है देखिए गर्भ जोन, गर्भ जोन गुफा किस जनपद में स्थित है? Very very most important question है। तो गर्भ जोन गुफा जो स्थित है गाइज ये स्थित है टिहरी में। कहाँ पर स्थित है? टिहरी में। अब देखिए टिहरी में एक गुफा है विश्वनाथ गुफा, कौन सी है? विश्वनाथ गुफा भी कहाँ पर है? ये भी टिहरी में है। वशिष्ठ गुफा, ठीक है, वशिष्ठ गुफा भी कहाँ पर है? टिहरी में है। शंकर गुफा कहाँ पर है गाइज? ये भी टिहरी में है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, a linguistic study of Jaunsari, ठीक है, a linguistic study of Jaunsari पुस्तक के लेखक हैं। तो इस पुस्तक के लेखक हैं गाइज उमा शंकर सतीश। कौन है? उमा शंकर सतीश। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, कोलीडेक, ठीक है, कोलीडेक झील किस जनपद में निर्मित की जा रही है? Very very most important question है गाइस ये। तो कोलीडेक झील जो मतलब निर्मित की जा रही है गाइस, ये की जा रही है चंपावत में। कहाँ पर की जा रही है? चंपावत में। अगला क्वेश्चन हो जाएगा चिरकिला बांध। चिरकिला बांध जो है ये किस जनपद में स्थित है? तो ये स्थित है गाइस पिथौरागढ़ में। और पिथौरागढ़ में भी स्थान पूछता है किस जगह पर है, तो आप याद रखेंगे धारचूला, ठीक है, धारचूला में जो है ये स्थित है चिरकिला बांध, ठीक है। और आज का अंतिम क्वेश्चन है गाइज, ओम पर्वत की ऊंचाई कितनी है? ठीक है, ओम पर्वत की ऊंचाई कितनी है? तो ओम पर्वत की ऊंचाई है गाइज छः हज़ार एक सौ इक्यानवे मीटर, ठीक है, सिक्स वन नाइन वन मीटर, ठीक है। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बात करें ओम पर्वत की तो ये स्थित है गाइज पिथौरागढ़ में। कहाँ पर स्थित है ये? तो ये स्थित है पिथौरागढ़ में। देखिए ओम पर्वत को जो खोजा था गाइज वो किसने खोजा था? तो आप याद रखेंगे बिपिन चंद्र पांडे, ठीक है, बिपिन चंद्र पांडे ने जो है इसको खोजा था। तो गाइज ये थे आज के उत्तराखंड के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम लेखपाल Patwari, Uttarakhand police, उत्तराखंड बंदी रक्षक पुलिस और अदर जो एग्जाम है उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब चैनल को सब्सक्राइब करें तो बराबर में बने घंटे के निशान को जरूर जरूर क्लिक कर लें ताकि आप हर किसी वीडियो के नोटिफिकेशन को पा सकें। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.